दोस्तो नमस्कार, आदाब सत्स्रीयकाल नियोज क्लिक के कारिक्रम आज की बात के साथ मैं उर्मिलेश चुनाओ सुधार या जन्तंत्र का चीर हरण मैं इस विशेप पर बाचीत करने से पहले आपको एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूँ बहुत छोटी है चारखंड के सिम्डेगा जिले में 11 साल की एक बेटी, एक बच्ची संतोशी नाम था 2017 के संभौता सेप्टमबर अक्टूबर की घटना है उसकी डेथ हो गई, उसकी मौत हो गई मौत क्यों ही? भोजन के बगएर, भूखे रहने की वज़ा से ऐसा क्यों? क्योंकि राशन कार्ड जो था उस समय वहाँ भारती जनता पार्टी की सरकार थी केंद्र में मौझूदा सरकार ही चल रही थी बड़ा जोड था भाजपा सरकार का की हर चीज को आधार से जोड़ा जाए तो जो राशन कार्ड था उस परिवार का वो आधार कार्ड से जुड़ नहीं पा रहा था क्योंकि कभी लाइट रहती थी कभी लाइट नहीं रहती थी जब उसके परिवार के लोग जोड़ जाते थे किसी शॉप पे जहां पर यह सब चीजें होती हैं तो वो कहता था कि अभी लाइट नहीं कैसे लिंक करें लिंक नहीं हो पा रहा है कई बार अगर लाइट भी होती थी तो नेट काम नहीं कर रहा होता था तो इस तरह से कई महीने तक आधार कार्ड और राशन कार्ड दोनों का मिलन नहीं हो पाया लेकिन सरकार सरकार तो आमादा थी कि हम तो हर हालत में higher technology तक ले जाएंगे आम लोगों को भी गरिब लोगों को भी उत्पुरित समाज के लोगों को भी जहां बिजली के खंबा नही जहां नगरपाली का हर जगा डिजिटल हो जाएगा ऐसे में संतोशी के परिवार वालों को कई महीने तक राशन ही नहीं मिला राशन कार्ड से उनका नाम डिलिट हो गया अंत में भुकमरी की शिकार हो गई वो लड़की और मर गई ऐसी कई घटनाएं मैं आपको सुना सकत और तो और हम लोग दिल्ली राजधानी में रहते हैं या इंसियार में आप रहते हैं बैंकों में जाते हैं दो-दो घंटे तीन-तीन घंटे सिस्टम काम नहीं करता है कई दिन तो दिन भर काम नहीं करता है अगले दिन भी दो पहर बात शुरू होता है अभी कल की बात बता देख दो गंटे तक सिस्टम ही काम नहीं कर रहा है सिस्टम का यह हाल है कि अगर आप आधार कार्ड की जो प्रक्रिया है उसमें करेकशन के लिए जाए करेकशन के लिए सो रूपया लग भी गया किसी का तो भी करेक्शन करेजरी फारवर नहीं होता क continuation कि वो दुनिया भारत की हर चीज़ को आधार कार्ड से जोड़ देगी एलेक्शन में वोटिंग के लिए जो आई कार्ड है जो ओटर आई डी उसको भी आधार कार्ड से जोड़ने का कानून पारित कर दिया गया है सरकार एलेक्शन कमीशन प्रशासन के लोग इसको चुनाव सुधार कह रहे हैं क्रांतिकारी चुनाव सुधार जब बैंकों को सारुजनिक संपत्ति को देश की संपत्ति को बेचा जाता है तो उसको भी कहा जाता है कि radical reforms जमीनों को किसानों की जमीनों को जब उद्योगपतियों को कार्पोरेट को देने का रास्ता साफ किया जाता है तो उसको कहा जाता है क्रांतिकारी सुधार भूमी का बहुत बड़ा क्रांतिकारी सुधार अब सवाल है कि विनाशकारी शुदारपिए क्या है तो मुझे लगता है दोस्तों यह जो उदारण कुछ मैं एने जानबुच कर शुरू में ही डिये कि यह जो सुदार, चुनाव, सुदार किये जा रहे हैं दरसल यह चुनाव के सुधार हैं या चुनाव को गर्थ में ले जाने वाले हथकंडे हैं चाहिए वाकई चुनाव की प्रक्रिया में कोई संशोधन या बेहतर सुधार करेंगे या यह जनतंत्र की प्रक्रिया का ही चीरहरण करेंगे 16 नौंबर को ला मिनिस्ट्री द्वारा निर्देशित एक बैठक जो पीमो के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने बुलाई थी उसमें चीफ एलेक्शन कमिशनर और दोनों एलेक्शन कमिशनर की मीटिंग रही मुलाकात रही वर्चुल ढंक से बैठक हुई और उसके कुछी समय के बाद ये पार्लमेंट में ये चीजें सामने आई हमारा कहना ये है दोस्तों कि ये जो प्रक्रिया की गई है चुनाव सुधार को अमली जामा पहनाने के नाम पर क्या इसका राजनाइतिक दलों के बीच आम लोगों के बीच सिविल सोसाइटी के बीच क्या इस पर कोई बह कि लिए गई है और अगर नहीं ली गई है तो जो मीनी पार्लामेंट कही जाने वाली हमारी पार्लामेंटरी कमेटी जैए अगर पार्लामेंटरी कमेटी का एक किसी और कमेटी को सौप देजिए जो स्टेंडिंग कमेटी हैं आप उन में से किसी को भी आप सौप दीजिए जिसमें फिर से इस पर एक फ्रेश लुक लिया जा सके उसको फिर से देखा जा सके जब पार्लामेंट के फ्लोर पर ये बातें उठ रही हैं तो इससे बड़ा लेकिन सरकार तो आनन फानन में जैसे क्रिशी कानूनों को उसने पास कराया था ठीक वैसे ही उसने इस कानून को भी आनन फानन में पास करा कर और कहा कि बस अमली जामा पहनाएंगे तो दोस्तों ये कानून ये जो संचोधन है मैं इस पर कुछ विंदू जो बहुत महत्पून हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि एलेक्शन कमीशन ने 2015 के आसपास ही सरकार और अपने बीच जो संबाद होता था उसमें भी उसने इस तरह के आधारकार और जो वोटर आईडी है दोनों को लिंक करने का एक मनशा जाहिर की थी और इस पर बातचीत चल रही थी कहां कहां बात होई किन स्तरों पर बात होई कोई नहीं जानता लेकिन अपोजिशन को और सिबिल सोसाइटी को इस बारे में कोई confidence में नहीं लिया गया यह एक बिलकुल साफ बात है अब सवाल इस बात का है कि आधार को मताधिकार का अधिक आधार बनाना कहां तक जायज है आप कह रहें कि नहीं हम तो आधार नहीं बना रहें आई वोटर आईडी को तो बोगस मतदान नहीं होगा सरकार का या एलेक्शन कमीशन का जो सबसे बड़ा आर्गुमेंट है पर्टिकुलरी गौर्मेंट आफ इंडिया का कि अगर आधार से वोटर आईडी जोड़ दी जाए तो इससे बोगस मतदान रुक जाएगा बहुत जगा लोग वोट करते हैं और फिर दूसरी जगों पर जाकर भी वोट कर लेते हैं जहां तारीख दूसर केली भी डॉकुमेंट में भी है तो अगर यह स्वैक्षिक है तो फिर बोगस मतदान रोकने की बात कैसे इसमें समाधान उससे कैसे हो जाता है इसका मतलब यह है कि आधार कार्ड का जो उपयोग आप करना चाहते हैं उसका मकसद कुछ और है और अगर राश्चन कार्ड डिलिट किया जा सकता है क्योंकि वो आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो स्वैक्षिक बनाने का जो आपका दावा है वो कैसे जायद ठायरा सकता है कैसे माना जा सकता है कि वो सही है और यही नहीं अगर आधार कार्ड से आप जोडने का मकसद रखते हैं और जिसके लिए आपने विधायक को पारित कराया है कानून बनाया है तो क्या इसके पीछे कोई और मकसद है अपोजीशन के बड़े नेता कह रहे हैं कि इसके पीछे एक बड़ा मकसद हो सकता है कि जो शासन तंत्र है जिन लोगों से उसको लगता है कि सत्ताधारी दल के ये सपोर्टर नहीं है किसी चेत्रविशेस में तो बहुत सारे लोगों को या कुछ लोगों को मताधिकार से रोकने के लिए इस हथकंडे का उपयोग किया जा सकता है यानि आधार कार्ड के जरिये बहुत सारे लोगों को उनके वोटिंग राइट से वन्चित किया जा सकता है ये कह कर कि आपका तो आधार कार्ड में नाम ये है आपका तो वोटिंग जो आईडी है उसमें नाम ये है आपकी जन्तिति में एक गर्ड़ी है इस पेलिंग में स्टेक है कुछ भी आप कह सकते हैं अनेक लोगों को मैंने मतदान करते हुए कतार में खड़े लोगों को देखा है कि वो सब कुछ उनके पास वैरिड है फिर भी 2019 के चुनाओं का मेरे पास प्रमाण है प्रमाण कि मतदान केंदर पर जाकर भी लोग लोट आए क्योंकि बताया गया कि आपके नाम के आगे देवी नहीं लिखा है आपके नाम के आगे सरनेम नहीं लिखा है वो बार बार कह रहे हैं कि मेरे आधार कार्ड में यही है मेरे वोटिंग कार्ड में यही है तो मैं करूं क्या तो यह आप card लेकर आई हैं तो आपका तो नहीं हो पाएगा तो जिस देश में इतनी सारी परेशानियां हैं जिस देश में spelling शुद्ध लिखने में इतनी सारी documentation में इतनी सारी problems हैं वहां आप अगर आधार card और voter ID card को link करने की प्रक्रिया को आप अमली जामा पहना रहे हैं और ए जिसको रोकना है उसके लिए में डेटरी होगा जिसको नहीं रोकना है उसके लिए स्वैक्शिक और यह किवल मैं नहीं कह रहा हूं यह पोजिशन के बहुत सारी निता कह रहें तो जब अपने देश में भूत मैनेजमेंट से लेकर और वोटर लिस्ट का पूरा का पूरा मैनेजमेंट बड़े-बड़े राजनितिक दल बड़े-बड़े कारिकरताओं को लगाकर पूरी वोटर वोटिंग मेशिनरी उनके पास है पूरी उनके पास चुनाओ मेशिनरी है उसके जरिये जहां मैनेज किया जा रहा हो इस तरह से वहाँ क्या ठीका ना कि वोटर आईडी और आधार का जो कथित लिंक है उसमें भी कोई disruption किया जा सकता है कोई धांदली की जा सकती है और पूरे के पूरे जनतंतर का माख़ौल उड़ाय जा सकता है तो यह जो मसला है आधार को वोटर आईडी से लिंक करने का यह जितना सीधा दिखाई दे रहा है उतना सीधा नहीं है यह बहुत टेड़ा है और दूसरी बात दोस्तों कि प्राइवेसी का जो उलंगन है जो प्राइवेसी का जो बड़ा खत्रा है निजता का जो बड़ा खत एक राज्य में तो पता चला था कि लगभग आठ करोड के आसपास डेटा पता नहीं कैसे कहीं से हस्तगत कर लिए गए यह क्या है और जब आपके पास इस तरह का कानून नहीं है कि आप लोगों के नेजिता के जो अधिकार हैं उनकी वाकई रक्षा कर सकें उनके आंकणों क को उनके इन्फॉर्मेशन को आप उनकी सुरक्षित रख सकें तो आधार और वोटर आईडी के लिंक को कैसे जायज ठैरा जा सकता है तेलंगाना का एक छोटा सा उधारन में आपको दूँ कि वहां ज्वाला गुट्टा यह बैड्मिंटन की स्टार खिलारी हैं पिछले चुनाव की बात है यह जब वोट डालने गई तो इनका नाम नहीं था इनको कहा गया कि नहीं आपको नहीं अब जबकि कुछी दिन पह बंगाल, उत्तरप्रदेश, बिहार अनिक जगों पर हम देखते हैं कि महला के महले खाली हो जाते हैं अचानक कैसे होते हैं मुझे लगता है कि अगर वाकई एलेक्टरल रिफार्म्स करना है ताकि आपके मत्ताताओं को मत्दान करने का बे खौफ बे रोक टोक इंतजाम हो उसमें तो आपको कोई और तरीका खौजना पड़ेगा आधार से लिंक करने का ये जो आपने तरीका खौजा है वो पूरी तरह नाजायज है वो पूरी तरह गलत है पैधानिक भी नहीं है सुप्रिम कोट आफ इंडिया स्वेम कह चुका है कि आधार का उपयोग कुछ ही स सुप्रिम कोट आफ इंडिया उसको आप प्रेक्टिस में में डेटिरी कैसे बना रहे हैं इन प्रेक्टिस। तेहरोटिकली नहीं तो आप कहेंगे कि स्वैक्षिक है बहुत सारी स्वैक्षिक चीज़े हैं हम लोगों से काज आता है कि आधार का दिखाएं किसी भी जगह क इसी भी वक्त लोग कहते हैं कि आप आधार कार्ड दिखाईए जब यह स्पैक चीक है हम दूसरा कार्ड दिखा रहे हैं फिर आप क्यों आधार मांग रहे हैं तो मुझे लगता है कि आधार और जो मतदाता जो पहचान पत्र है दोनों को जोडने का जो यह पूरा का पूरा इसके पीछे वाकई मनसा कहीं न कहीं चुनाव की प्रक्रिया को मन मर्जी प्रभावित करने की है इसमें कोई दोराय नहीं हो सकती है और बिलकुल आखीर में दोस्तों कि चुनाव सुधार से हम क्या समझते हैं क्या हमारे देश में जो चुनाव आयोग है इस तरह के मसलों पर एक कारगर हस तक छेट नहीं कर पा रहा है क्या वो सत्ताधारी जो agencies हैं जो सत्ताधारी party है जो सरकार है क्या उसके हाँ में हाँ मिलाने के लिए सिर्फ अभिशब्ध हो गया है निर्वाचन आयोग का जब प्रावधान भारत के सम्मीधान में किया जा रहा था, उस वक्त भी लोगों ने सवाल किये थे लिकिन आज तक हमारी तमाम सरकारें चुनाव सुधार के नाम पर हर कुछ कर रही है, आधार को मददाता कार्ड से जोडने से लेकर और तमाम reforms कर रही हैं लेकिन एक reforms कोई नहीं कर रहा है कोई तैयार इस पर बात करने को नहीं है कि election commissioners के appointment को कैसे इस प्रकार बनाया जाए कि वो सरकारों के दबाव में आने से बचें वो वागई free and fair election नौकेवल कराएं बल्कि free और fair करता हुआ दिखें भी टियन शेसन और जेयर जेम लिंग्डो जैसे दो कमिशनर्स की अगर बात छोड़ दी जाए तो बात के जो हालात हैं वो कोई बहुत अच्छे नहीं हैं और अब तो हालात और खराब हो चुके हैं मैं बस यह कहा रहा हूँ कि यह जो एलेक्शन कमिशनर्स की नियुक्तियां हैं यह किसा अधार पर हो रही हैं कैसे सरकार तै करती है कि कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा और सरकारें ही क्यों तै करें अगर सरकार में बैठी हुई पार्टी सरकार चलाने वाली पार्टी उसकी मंशा अगर जंतंत्र को लेकर चनाव की प्रक्रिया को लेकर अच्छी नहीं है तो यह कैसे सुनिश्चित किया जा सकता है कि वो चुनाव ट्रांस्परेंट होगा, वो निस्पक्ष होगा, वो पारदर्सी होगा और वो सतंत्र होगा भारत की संविधान सभा में ये सवाल किसी और ने नहीं उठाया था इस प्रावधान को इस आटकिल को मूव करने वाले टाक्टर भी रम鍵ाटकर जो ड्राफ्टिंग के चैर्में थे उन्हों ने भी उठाया था और उन्होंने जो कहा घृषास की डिबेट में संभीदान सवा में article 289 यह article 289 वही है जो आज में 324 है इसा कि 289 और भारत के संभीदान में 89ster t 24 के नाम से जानी उस समय उन्होंने कहा था कि संभीदान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं जिससे किसी जाहिल किसी धोर्त या किसी ऐसे व्यक्ति को नियुक्त से बाधित किया जा सके जो सरकार का पिठ्ठू हो यह क्या है यह बात डॉक्टर अमबेटकर कह रहे हैं तो जो लोग यह समझते हैं कि समिधान में जो कुछ है वो बाबा साहब के सपनों के हिसाब से है डॉक्टर अमबेटकर की इक्षा के अनुसार है यह बिलकुल बेमतलब बात है स्वैम डॉक्टर अमबेटकर कई मामलों में क्रिटिकल थे कि इस आर्टिकल से क्या होगा और क्या दिक्कतें पैदा होंगी इसमें सरकार का सपोर्ट उनको नहीं मिला इतना मिलना चाहिए था इसलिए सबसे बड़ा जो संचोधन है इलेक्षन कमिशन के रूल में और चुनाव सुधार के लिए जरूरी प्रावदान है वह तो मैं समझता हूं कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति का है कि कैसे यह ज़ादा समवेशी ज़ादा ट्रांस्परेंट ज़ादा फेर बनाया जाए कैसे यह सिर्फ सरकार की मरजी से नुक्तिया नहों इसमें कैसे विपक्ष भी हो, कैसे जुडिशिरी भी हो कैसे सिविल सुसाइटी का भी इन्वालमेंट हो अगर ये हम नहीं करते तो बाकी के चुनासुदारों का कोई मतलब नहीं है और आधार को मद्दाता पहचान पत्र से जोड़ने का जो मसला है वो निश्संदे उसकी उसकी जो मन्शा है वो कुछ और है जनतंत्र को मजबूत बनाने की तो हरगिद नहीं है तो आज बस इतना ही नमस्कार आदाब सच्छियकार